नमस्कार किसान बायों स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल फार्मिंग जोन में मेरा नाम है अमजद और आप देख रहे हैं फार्मिंग जोन तो आज हम आपको पुराने ट्रेक्टरों के बारे में बताने के लिए आए हैं और ट्रेक्टरों की क्या मॉडल होगा क्य क्या कंडिशन होगी और क्या कीमत होगी यही सारी बाते हम वीडियो में कवर करने वाले हैं तो हम आए हैं अलवार राजिसान के अंदर जो कि हमसे मिलेंगे आके जो मैनेजर हैं पुराने ट्रेक्टर देखते हैं वह हमसे मिलेंगे और इन ट्रेक्टरों के बारे में अपना नाम क्या इंचिरंजीलाल यी ऑ के साथ में मैंने काफ valid बना चुका हूं किसान बाइव नहीं पर नहीं पर बंडटो देख सकते हैं और तो बनेखिए आप के पास में कितना चैक्टिर घुसेया भूर की वर करिव सारी कमपनियों के टैक्टर आपको मिल जाएंगे तो के बारे में हमको वन बाई वन करके बताने वाले हैं तो आप बने रही वीडियो में तो चलिए कौन से अब बारे सकते मैं बता Uh पावर इस्टेरिंग नहीं सादा इस्टेरिंग है सिकंदर के नाम से आता है है एच डीम यानि हैवी डूटी माइलेज वाला टेक्टर आता है यह सोना लिका का 21 मॉडल है पूछते हैं कीमत कीमत क्या रखी है सर इसकी चार लाक असी अजार रुपे तो आप देख रहे हैं तो आपको 30-40,000 रुपे देने पड़ेंगे बाकी का फाइनस हो जाएगा इस पर मेरे ख्याल से 3-4 लाक तक का फाइनस हो जाएगा और अपन दे रहें इसको है फारम track 45 थारम ट्रेक 45 एशकोर्ट का टेक्टर है यह और पूछते हैं नंबर कहां के सिकर के नंबर है आर्जे 23 कहीं जो कलर जैनून नहीं है रीपेंट हो गया रीपेंट हो गया तो अच्छा में तो है मैचिंग में है तो आप देख रहे हैं यह जो कलर है रीपेंट है लेकिन मैचिंग में है जैनून नहीं है कलर यह लेंद बोड़ी का यह जो आप देख रहें नीचे का जैनून इंड यह नहीं है एक रुपिय का खर्चानी एक रुपय काख़शा नहीं है पैसे लगे रिकमंट करें आप अगले पिलाई के पिछले और पिछले पिछले ऑरीजनल है पिछले औरे मिलेगी बंपर भी मिलेगा तो किसान भाई यह फारम ट्रेक 45 जो की 2008 मोडल है और इसकी कीमत इन्हों करके ले सकते हैं अगर यह ट्रेक्टर लेना चाहते हैं तो यह ट्रेक्टर आप लेकर जा सकते हैं इनके नंबर आपको डिसकस्टन में मिल जाएंगे उसके बाद में मैसी पे आ जाते हैं यह दो हजार नौ मॉडल अलवर नंबर रजे जीरो टू अलवर नंबर है जो की डूरा में हैं 2009 से और साइद 12 तक आये थे तो यह डूरा में हैं कंडिशन थोड़ी नौर्मल है थोड़ी पूस्ते हैं कीमत क्या रखिए इसकी दो पैंटीस नौ मॉडल की दो लाक पैंटीस हजार रूपे हैं टायर कितने आप बताएंगे किसान को अगले गोड़ है जबाड़ी आप देख सकते किसान भाईयों यह जबाड़ी है जो बढ़िया टेक्टर तो दो पैंटीस बता ही आपने दो पैंटीस में यह टेक्टर आपको मिलेगा अगर आप लेना चाहते हैं तो जरूर यहां पे संपर कीजिएगा उसके बाद में बावन पैंतालीस है यह आप देख रहे हैं प्लैंट्री ड्राइव महा महान टेक्टर ह सब्सक्राइव और तो यह यह मॉडल नौई यह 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 जो अबर यह दोसा नंबर है है दो सा नंबर है यह दो हजाब नो मोडल है कंडिशन इसकी बिल्कुल साफ है 2009 मोडल की इंजन गेर वगरा लिफ्ट पगरा का कोई खर्चा सैल्फ इस्टार आप कोई खर्चा नहीं ह विलेगी नमबर अलवर कई रूंदर तो किसान बाइयों आप देख रहे हैं यह तर्वलोगों को मिल रहे हैं का अगर आप यह चाहते हैं तो यहाँ पर संपर्वक्त कर सकते हैं अलवर राजिस्तान के अंदर उसके बाद में आप देख रहे हैं यह कि दोसोइक तालीस घोल में यह आप देख रहे हैं ट्र जो कि किसानों की डिमांड ठीके हमें बोखर 2401 ट्रडश चाहिए वग्षा belong फफाइनली तो हजार में 21 में लॉंच हुआ था यह नवंबर में और आप देख रहा हैं यह तकर нравится और 21 एकित्स मॉड़ल है 21 एकिस मॉडल टेक्टर है कोई भी किसां बाई अगर यह टेक्टर लेके चाहता हो तो काफी benefit है इस टेक्टर में काफी फाइदा है क्योंकि यह टेक्टर काफी महंगा मिल रहा है अब डिमांड पे आरा यह टेक्टर काफी डिमांड डेवल हो गया है टेक्टर तो अलवर का इनमबर है पूचते हैं कीमत क्या रखिए इसकी शह लाग भी सजार करते हैं किसान कि हमें गोल सेप में 241 चाहिए यूपी के किसान जाद तर मुझे कमेंट करते हैं तो उनके लिए यह टेक्टर है आप यह टेक्टर खरीद के लेके जा सकते हैं यहां से अलवर राजिस्थान के अंदर आप चिरंजी लाल जी से संपर कर जी कीजिएगा इनके नंबर आपको डिसकसन में मिल जाएंगे यह आप परसनली भी आके इनसे मिल सकते हैं तो यह टेक्टर आप जरूर लेके जाईएगा रेटे आपको रीजनेबल मिलेंगी नेगोशियेबल मिलेंगी तो यह जो 241 गोल सेप में यह केवल राजिस्थान के अंदर ही लॉंच ह आपको बता दूँ और स्टेटों में यह टेक्टर आपको नहीं मिलेगा 241 केवल राजिस्थान में आपको टेक्टर मिलेगा तो आपको यह टेक्टर अगर चाहिए तो आप यहां टेक्टर इस्ट्रेशन अलवर राजिस्थान में आके चिरंजी लाल जी से संपक्त कर सकत यह तक्टर आपको यहीं पर मिलेगा तो मेरी बात आप समझ गए होंगे किसान भाइयो अगला हम टेक्टर पूछते हैं कि चिरंजी लाल जी से यह 241 से चोकोर सो में नंबर अलवर का यह यह दोलपूर नंबर अलवर का मतला राज्तान का नंबर कंडिशन तो ठीक है वैसे तो कंडिशन नॉर्मल नॉर्मल है ठीक है हाँ 241 की अच्छा अच्छा है तो कीमत क्या रखिए इसकी कीमत दो पिच्च्छी दो लाग पिच्च्छी अजार रुपे हैं तो बहुत अच्छा ट्रेक्टर है यह काफी किसान को पसंद करते हैं 241 को और यह तक के दो लाख किच्चा सी अजार रुपे में ट्रेक्टर मिलता है दो हजार नो मोडल तो दस मोडल आपको यह ट्रक्टर मिल रहा है उसके बाद में हम बात करते हैं फारम ट्रेक साथ यह 16 मोडल है नंबर कहा के विवाडी वाइस्तान में यह विवाडी इसका जो कलर है बिल्कु किसान बाइओ और नई छत्री है बिल्कुल आप छत्री देख रहे हैं और साफ सुत्रा है सूखा टेक्टर है कहीं कोई लिकेज वगएरा नहीं है टेक्टर में मोडल भी उचाहिए 17 मोडल आना 16 16 मोडल है बंफर साथ मिलेगा इसमें विवाडी नंबर है पूछते हैं सेल पूस्ते हैं कीमत क्या रखे किसानों कि चारलाग बीस अजार रुपए 17 मोडल की चारलाग बीस अजार रुपए में आपको लोगों को मिल रहा है अगर आप ये ट्रेक्टर खरीदना चाहते तो टेक्टर इस्टेशन अलवर राजिस्थान के अंदर आपको आना और यह एक के जा सकते हैं यह एक कटोम और मारे शिकायद करते हैं कि आप थोड़ी रीटे ज्याद़ा पाते हैं तो थोड़ा नेगयोसिकेबल यह इस को करेंगे तो आप जैनून काम होता है यहां पर मैसी की एजनसी है टेक्टर इस्टेशन के नाम से और यहां पर पूरा का पूरा आप ट्रेस्ट कर सकते हैं कोई फ्रोड का काम नहीं है पूरा यहां पर जो है लीगल ही काम होता है सारा का सारा और चिरंजी लाल जी इन टेक्टरों को सम बालते हैं उसके बाद में हम बात करते हैं महींद्रा महींद्रा 470 जिसमें कि आप मरगाट लगे हुए आगे तेसके डायर कि इसके गंटे चला आपको केवल 30-40 रुपे बरने हैं और यह ट्रैक्टर लेके जाना पूछते हैं इसकी कीमत कीमत क्या रखेंगे साड़े चार लाग पचास अजार रुपे में टैक्टर मिलता है और काफी साफ सुत्रा टैक्टर है यह अगर आप यह लेकर जाना चाहते हों तो टैक्टर इस्टिशन अलवर राजिस्थान के अंदर आपको आना पड़ेगा चि